जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर मोहन राकेश जी से संबंधित। वीडियो पूरा अवश्य देखना है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है मोहन राकेश जी से संबंधित। और self study classes app download कीजिए, यहाँ पर आपके लिए hindisahitya का संपूर्ण कोर्स, hindisahitya की टेस्ट सीरीज, hindisahitya की ट्वेंटी ट्वेंटी टेस्ट सीरीज आपको यहाँ पर सप्ताह में दो दिन फ्री करवाई जाती है। तो इस टेस्ट सीरीज से अवश्य जुड़ें। आपको प्ले स्टोर पर जाना है, self study classes app download करना है और अपनी तैयारी में लग जाना है। मोहन राकेश जी से संबंधित फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर देखते हैं। सबसे पहले आप वीडियो को एक बार लाइक अवश्य कर लें जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है। और आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, मोहन राकेश का वास्तविक नाम आपसे यहाँ पर पूछा गया है, इनका वास्तविक नाम क्या था बताइए, क्या है राइट आंसर। यहाँ पर चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं और मोहन राकेश जी का वास्तविक नाम पूछा है आपसे, तो बिल्कुल सही राइट आंसर है आपका सी, यानी कि मदन मोहन गुलनानी आपका राइट आंसर होगा, विकल्प नंबर सी राइट आंसर है। यहाँ पर पूछा मोहन राकेश जी का जन्म कब हुआ था, ये बताइए, महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा है। क्वेश्चन नंबर दो है और दो का राइट आंसर है आपका मोहन राकेश जी का जन्म कब हुआ था, तो इनका जन्म हुआ था उन्नीस सौ पच्चीस ईस्वी, आपका सही आंसर होगा विकल्प नंबर डी। क्वेश्चन नंबर तीन पूछा, मोहन राकेश ने लाहौर विश्वविद्यालय से किस विषय से स्नातकोत्तर की उपाधि प्राप्त की, हिंदी से, अंग्रेजी, संस्कृत या फिर उर्दू से। क्वेश्चन नंबर तीन है और तीन का राइट आंसर है आपका संस्कृत, विकल्प नंबर आपका यहाँ पर बी राइट आंसर होगा संस्कृत, बिल्कुल सही। मोहन राकेश किस कहानी आंदोलन से संबंधित है, नई कहानी या फिर सहज कहानी, समानांतर कहानी, आ कहानी। क्वेश्चन नंबर चार का राइट आंसर बताना है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन दिए गए हैं। और मोहन राकेश किस कहानी आंदोलन से संबंधित हैं, तो नई कहानी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, विकल्प नंबर एक। अगला क्वेश्चन है, मोहन राकेश की प्रथम कहानी कौन सी है, आद्रा है, मवाली है, सुहागिने है या भिक्षु है। तो क्वेश्चन नंबर पाँच है और पाँच का सही आंसर है आपका यहाँ पर, तो बिल्कुल सही राइट आंसर है आपका पाँच का डी, यानी कि भिक्षु आपका सही आंसर होगा। मोहन राकेश की प्रथम कहानी भिक्षु किस पत्रिका में प्रकाशित हुई थी। क्वेश्चन नंबर छह का राइट आंसर बताइए, चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं, सरस्वती, इंदु, हंस, माधुरी। तो आपका बिल्कुल सही राइट आंसर है यहाँ पर विकल्प नंबर एक, यानी कि सरस्वती आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका सात पूछा, मोहन राकेश की किस कहानी पर हीना फिल्म, <laughs> फिल्म बनी है, माया दर्पण पर, माल, मवाली पर, मलबे का मालिक या नए बादल पर। तो मोहन राकेश की किस कहानी पर हीना फिल्म बनी है, तो मलबे का मालिक आपका राइट आंसर है, विकल्प नंबर सी राइट आंसर होगा। आधुनिक युग के दंपत्ति के मानसिक तनाव को अभिव्यक्त करती करने वाली मोहन राकेश की कहानी कौन सी है बताइए।
आधुनिक युग के दंपत्ति के मानसिक तनाव को अभिव्यक्त करने वाली मोहन राकेश की कहानी है कौन सी है? तो आपका बिल्कुल सही राइट आंसर है एक और कहानी। विकल्प नंबर आपका एक सही आंसर होगा। मोहन राकेश की कौन सी कहानी उनकी मृत्यु के बाद प्रकाशित हुई? डॉक्टर, जख्म, नंदी या फिर बादल। क्वेश्चन नंबर नौ है, महत्वपूर्ण है और नौ का राइट आंसर है आपका नंदी। विकल्प नंबर आपका सी राइट आंसर यहाँ पर होगा, नंदी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर दस यहाँ पर पूछा गया है आपसे, देखते हैं, देखिए क्या है कि मोहन राकेश की प्रसिद्ध कहानी एक और जिंदगी कब प्रकाशित हुई थी? एक और जिंदगी इनकी महत्वपूर्ण कहानी है, ये कब प्रकाशित हुई थी? तो क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर दस है, राइट आंसर है विकल्प नंबर सी राइट आंसर है, यानी कि उन्नीस सौ बावन आपका राइट आंसर होगा, उन्नीस सौ बावन ईस्वी। मोहन राकेश का प्रथम कहानी संग्रह माना जाता है जानवर और जानवर, फौलाद का आकाश, इंसान के खंडहर या नए बादल। इनका कहानी संग्रह आपके लिए बताना है तो बिल्कुल सही राइट आंसर है, इनका कहानी संग्रह माना जाता है इंसान के खंडहर। विकल्प नंबर बी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर बारह पूछा है, मोहन राकेश का प्रथम नाटक कौन सा है? चार विकल्प है, आषाढ़ का एक दिन, पैर तले की जमीन, लहरों की राजहंस, आधे अधूरे। क्वेश्चन नंबर बारह है और बारह का आपका बिल्कुल सही राइट आंसर है आषाढ़ का एक दिन। विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, मोहन राकेश को किस नाटक पर संगीत नाटक अकादमी का प्रथम पुरस्कार मिला है? तो क्वेश्चन नंबर तेरह है और तेरह का राइट आंसर है भाई नाटक कौन सा है जिस पर संगीत नाटक अकादमी का प्रथम पुरस्कार मिला है? तो राइट आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर एक आषाढ़ का एक दिन, और इनका प्रथम नाटक माना जाता है मोहन राकेश जी का आषाढ़ का एक दिन। मोहन राकेश का कौन सा नाटक अधूरा रह गया था? आषाढ़ का एक दिन, लहरों की राजहंस या फिर पैरों पैर तले की जमीन या आधे अधूरी। क्वेश्चन नंबर चौदह है और चौदह का सही आंसर है आपका विकल्प नंबर सी पैर तले की जमीन आपका राइट आंसर होगा। बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अश्वघोष के नाटक सौंदरानंद के आधार पर लिखा गया मोहन राकेश का नाटक कौन सा है? बताइए। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है और पंद्रह का सही आंसर बताना है तो बिल्कुल सही राइट आंसर है लहरों की राजहंस आपका सही आंसर होगा। विकल्प नंबर बी राइट आंसर है। मोहन राकेश का जन्म कहाँ पर हुआ था ये आपको बताना है, जो कि महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा गया है। बताइए क्या है इसका राइट आंसर। चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं। इनका जन्म कब हुआ था तो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और इसका बिल्कुल सही राइट आंसर है इनका अमृतसर पंजाब में जन्म हुआ था। विकल्प नंबर आपका सी राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, मोहन राकेश किस युग के उपन्यासकार माने जाते हैं ये बताना है। प्रगतिवादी, द्विवेदी युग, प्रयोगवादी, भारतेंदु युग। क्वेश्चन नंबर सत्रह है और सत्रह का राइट आंसर है, ये माने जाते हैं, कब के माने जाते हैं? तो द्विवेदी, सॉरी, प्रयोगवादी युग के उपन्यासकार माने जाते हैं। कौन? मोहन राकेश। मोहन राकेश की प्रथम कहानी भिक्षु कब प्रकाशित हुई थी, ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर अठारह है और अठारहवा क्वेश्चन है जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, आपसे यहाँ पर पूछा गया है और आपका राइट आंसर है 1945 ईस्वी आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर उन्नीस क्या पूछा, मोहन राकेश द्वारा रचित कितनी कहानियां मानी जाती हैं? साठ कहानियां मानी जाती हैं, बासठ मानी जाती हैं, तिरसठ या फिर इकसठ कहानियां मानी जाती हैं। मोहन राकेश द्वारा रचित कितनी कहानियां मानी जाती हैं? तो तिरसठ आपका राइट आंसर है, बिल्कुल सही, विकल्प नंबर डी आपका सही आंसर होगा। भारत विभाजन से जुड़ी कहानी कौन सी है? क्वेश्चन नंबर बीस का आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर बीस का राइट आंसर क्या होगा? भारत विभाजन से जुड़ी कहानी कौन सी है? आपके चार विकल्प हैं यहाँ पर और बिल्कुल सही राइट आंसर है मलबे का मालिक आपका सही आंसर होगा, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इक्कीस है कि एक और जिंदगी कहानी कब प्रकाशित हुई है? एक और जिंदगी एक कहानी है, महत्वपूर्ण कहानी मानी जाती है और ये कब प्रकाशित हुई है ये आपसे पूछा है। तो ये प्रकाशित हुई है उन्नीस सौ बावन ईस्वी में, विकल्प नंबर आपका सी राइट आंसर होगा। नंदी कहानी कब प्रकाशित हुई है? क्वेश्चन नंबर बाईस का राइट आंसर बताना है। नंदी, नंदी कहानी कब प्रकाशित हुई? उन्नीस सौ बहत्तर, तिहत्तर, चौहत्तर या उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी में। तो राइट आंसर है नंदी कहानी प्रकाशित हुई है उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में, विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि मोहन राकेश के नाटकों का प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही क्रम किस विकल्प में है, वह विकल्प आपको यहाँ पर चयन करना है। ये आपके चार विकल्प दिए गए हैं और आपका यहाँ पर सही आंसर है यहाँ पर सी राइट आंसर होगा। देखिए आषाढ़ का एक दिन, लहरों की राजहंस, आधे अधूरे पैर तले की जमीन, ये जो है इनके उपन्यास दिए गए, सॉरी नाटक दिए गए हैं जिनका प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही क्रम दिया गया है। अगला क्वेश्चन क्या है, मोहन राकेश के कहानी संग्रहों का प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही अनुक्रम किस विकल्प में है? कहानी संग्रह के बताना है, बताइए कौन सा विकल्प राइट आंसर होगा। यहाँ पर ये आपके चार विकल्प दिए गए हैं और आपका सही आंसर है विकल्प नंबर बी, इंसान के खंडहर, नए बादल, जानवर और जानवर, एक और जिंदगी, फौलाद का आकाश। ये जो है इन कहानी संग्रह हैं और इनका प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही अनुक्रम होगा। इंसान के खंडहर कहानी का प्रकाशन बताना है उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ अंठावन, उन्नीस सौ इकसठ। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है और पच्चीस का आंसर बताना है तो आपका राइट आंसर है उन्नीस सौ पचास आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर छब्बीस यहाँ पर देख लेते हैं क्या पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस आपका ये रहा, यहाँ पर पूछा गया है कि नए बादल कहानी का प्रकाशन वर्ष बताना है।
नए बादल ये कहानी है और इसका प्रकाशन, कहानी संग्रह है ये, और इसका प्रकाशन आपसे पूछा है तो बिल्कुल सही राइट आंसर है उन्नीस सौ सत्तावन, आपका विकल्प नंबर बी राइट आंसर यहाँ पर होगा। जानवर और जानवर कहानी संग्रह का प्रकाशन वर्ष बताइए। जानवर और जानवर कहानी संग्रह का प्रकाशन वर्ष बताना है तो 27 का बिल्कुल सही राइट आंसर है जानवर और जानवर उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी माना जाता है इसका प्रकाशन, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन है एक और जिंदगी, एक और जिंदगी कहानी संग्रह का प्रकाशन वर्ष बताना है तो एक और जिंदगी इसका जो आपके लिए क्या बताना है, इसका बताना है आपके लिए प्रकाशन वर्ष, तो बिल्कुल सही राइट आंसर है इसका प्रकाशन वर्ष माना जाता है, क्या माना जाता है, उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी माना जाता है, तो बिल्कुल सही उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी जिन्होंने बताया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन क्या है, आषाढ़ का एक दिन नाटक का प्रकाशन कब हुआ? उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ अंठावन, उन्नीस सौ इकसठ में। आषाढ़ का एक दिन ये नाटक है और इसका प्रकाशन आपसे पूछा है, मोहन राकेश का महत्वपूर्ण नाटक है जो कई बार पूछा गया है, उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी में इसका प्रकाशन हुआ है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर पूछा है तेईस, लहरों के राजहंस नाटक का प्रकाशन वर्ष बताइए। क्वेश्चन नंबर तीस का सही आंसर बताना है, लहरों की राजहंस नाटक का प्रकाशन वर्ष बताइए। तो क्वेश्चन नंबर तीस का राइट आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर बी यानी कि उन्नीस सौ तिरसठ। उन्नीस सौ तिरसठ आपका यहाँ पर बिल्कुल सही राइट आंसर है, विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या है, मोहन राकेश के इस नाटक में मध्यवर्गीय परिवार की घरेलू समस्याओं का चित्रण हुआ है, वह कौन सा नाटक है बताइए, वह कौन सा नाटक है? वह नाटक आपको बताना है मोहन राकेश जी का जिसमें परिवार की, मध्यवर्गीय परिवार की घरेलू समस्याओं का चित्रण हुआ है। तो ये तो क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और आधे अधूरे आपका राइट आंसर होगा, विकल्प नंबर डी, आधे अधूरे जो नाटक है, नाटक माना जाता है मोहन राकेश जी का, और इसका प्रकाशन वर्ष आपके लिए बताना है, इसका प्रकाशन वर्ष क्या है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, महत्वपूर्ण है और बत्तीस का राइट आंसर है आपका विकल्प नंबर डी यानी कि उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी आधे अधूरे नाटक का प्रकाशन माना जाता है। मोहन राकेश का कौन सा नाटक अधूरा रह गया था बताइए, क्या होगा राइट आंसर। ये क्वेश्चन डबल हो गया है, अभी पढ़ा था अपन ने। तो वह नाटक है जो इनका आधा अधूरा रह अधूरा रह गया था, तो वह था पैर तले की जमीन, विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर होगा। मोहन राकेश के अधूरे नाटक पैर तले जमीन को किसने पूरा किया था? ये क्वेश्चन तो बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसको पूरा किया था अधूरे नाटक को किसने किया था? तो बिल्कुल सही राइट आंसर है, इसको पूरा किया था कमलेश्वर जी ने, विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। अंधेरे बंद कमरे उपन्यास का प्रकाशन आपके लिए बताना है, क्या माना जाता है, सभी लोग बताएंगे।
क्या होगा इसका राइट आंसर बताइए। चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं, अंधेरे बंद कमरे, और इसका प्रकाशन आपसे पूछा है तो उन्नीस सौ इकसठ, उन्नीस सौ इकसठ आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर है अपना यहाँ पर छत्तीस कि इनमें से कौन सा यात्रा संस्मरण मोहन राकेश द्वारा रचित है, इनका बताना है आपके लिए, जो कि बहुत ही सरल क्वेश्चन है। तो इनमें से कौन सा यात्रा संस्मरण मोहन राकेश द्वारा रचित है, तो आपका बिल्कुल सही राइट आंसर है यहाँ पर आखिरी चट्टान तक, आखिरी चट्टान तक यानी कि विकल्प नंबर सी आपका सही आंसर होगा। मोहन राकेश ने किस पत्रिका का संपादन किया था? सारिका, नई कहानी या ओवर दोनों, निकष। तो इन्होंने जो पत्रिका का संपादन किया था वह पत्रिका थी आ ओवर दोनों, यानी कि सरिका और नई कहानी, इन दोनों पत्रिकाओं का संपादन किया था किसने? मोहन राकेश जी ने। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, मोहन राकेश ने सरिका पत्रिका का संपादन कब प्रारंभ किया था, बताना है। क्वेश्चन नंबर अपना यहाँ पर अड़तीस है, उन्नीस सौ चौंसठ, उन्नीस सौ तिरसठ, उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ इकसठ। तो बिल्कुल सही राइट आंसर है आपका विकल्प नंबर सी उन्नीस सौ बासठ। इसका संपादन कब प्रारंभ किया तो उन्नीस सौ बासठ आपका सही आंसर। नई कहानी की त्रयी में कौन शामिल नहीं है? मोहन राकेश, श्रीकांत वर्मा, राजेंद्र यादव या फिर कमलेश्वर। तो आपका बिल्कुल सही राइट आंसर है नई कहानी की त्रयी में कौन शामिल नहीं है, तो राइट आंसर है बी यानी कि श्रीकांत वर्मा आपका सही आंसर होगा। मोहन राकेश के इस नाटक में महाकवि कालिदास के अंतः संघर्ष का चित्रण है। आषाढ़ का एक दिन में, लहरों की राजहंस में, पैर तले की जमीन, आधे अधूरे। क्वेश्चन नंबर चालीस है, महत्वपूर्ण है और आषाढ़ का एक दिन आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर है। इनमें से कौन सी एकांकी मोहन राकेश की है, वह एकांकी आपको बताना है, वह कौन सी एकांकी है जो मोहन राकेश की है। तो बिल्कुल सही राइट आंसर है आपका यहाँ पर महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, अंडे के छिलके आपका सही आंसर है, विकल्प नंबर सी राइट आंसर होगा। आखिरी चट्टान तक यात्रा वृत्तांत का प्रकाशन वर्ष क्या माना जाता है? आखिरी चट्टान तक, आखिरी चट्टान तक यात्रा वृत्तांत का प्रकाशन वर्ष बताना है, तो आपका बिल्कुल सही राइट आंसर है। इसका प्रकाशन वर्ष की बात करें तो उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी माना जाता है। विकल्प नंबर आपका डी यहाँ पर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन क्या पूछा है, इनमें से कौन सी आलोचनात्मक कृति मोहन राकेश की नहीं है? नहीं पूछा है आपसे यहाँ पर, तो नहीं में बता दीजिए। क्वेश्चन नंबर है अपना यहाँ पर तैंतालीस, और कौन सी आलोचनात्मक कृति मोहन राकेश की नहीं है? अज्ञेय, कुछ रंग और राग, ये जो है आपका विकल्प नंबर सी आपका सही आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर चौवालीस है, इनमें से कौन सी रचना मोहन राकेश की नहीं है? परमात्मा का कुत्ता ये है, आज के साए ये भी है, उसकी रोटी ये भी है, दोपहर का भोजन ये नहीं है। दोपहर का भोजन विकल्प नंबर आपका बी यहाँ पर सही आंसर है। ये जो रचना है, कहानी है, तो ये मोहन राकेश की नहीं है। क्वेश्चन नंबर आपका पैंतालीस है कि इनमें से कौन सा उपन्यास मोहन राकेश का नहीं है? ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बताइए। चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं, उपन्यास बताना जो कि मोहन राकेश का नहीं है। तो राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर 45 का एक एक कटीले रेत के फूल, विकल्प नंबर एक आपका राइट आंसर होगा। बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन है मोहन राकेश का उपन्यास अंधेरे बंद कमरे कितने भागों में है, ये आपके लिए बताना है। दो भागों में, तीन भागों में, चार भागों में या पांच भागों में। क्वेश्चन नंबर छियालीस का आंसर बताना है, मोहन राकेश का उपन्यास अंधेरे बंद कमरे कितने भागों में है? तो ये चार भागों में माना जाता है। तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सी राइट आंसर होगा। यहाँ पर पूछा कि मोहन प्रयोगवादी एवं आधुनिक भावबोध के उपन्यासकार मोहन राकेश का निधन कब हुआ, ये आपको बताना है मोहन राकेश जी का निधन कब हुआ। चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं और बिल्कुल सही राइट आंसर है आपका यहाँ पर। क्या है सही आंसर? देखिए इनका जन्म हुआ था 8 जनवरी 1925 को, 3 जनवरी 1972 को इनकी इनका जो है निधन हो गया था। जन्म इनका अमृतसर पंजाब में इनका जन्म हुआ था मोहन राकेश जी का। तो इस प्रकार अपन ने यहाँ पर देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे मोहन राकेश जी से संबंधित। कैसा लगा वीडियो कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। तो सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप भी डाउनलोड करना है आपके लिए, यहाँ पर से प्ले स्टोर से self study classes app download कीजिए, जहाँ पर hindisahitya का संपूर्ण कोर्स आपके लिए बहुत ही कम दामों में उपलब्ध है। इसी के साथ आपके लिए यहाँ पर 2020 टेस्ट सीरीज करवाई जाती है फ्री hindisahitya की, तो इससे भी आपको अवश्य जुड़ना है। तो self study classes play store से डाउनलोड कीजिए, अपनी तैयारी में लग जाइए। सरसा पब्लिकेशन कविमाला वस्तुनिष्ठ प्रश्न की ये बुक है, तो आप खरीद सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सभी के लिए जय हिंद।